Hi everyone, welcome to me and mommy. This is me Shelly and आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ ऐसी फाइव टॉयज़ या एक्टिविटीज़ जिसमें आपको स्पेंड करना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे, पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए। इसके अलावा चैनल को भी ज़रूर Subscribe कीजिए लाल बटन दबा के, एंड उसके साइड में ही एक नोटिफिकेशन बेल का आइकन है, उसको भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हम जो भी videos पोस्ट करें उनके नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। तो फटाफट से हम वीडियो अब स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली जब भी हम टॉयज़ खरीदने जाते हैं तो हम लोग क्या सोचते हैं, as a parent we think कि ठीक है बच्चा इस टॉय को एंजॉय करेगा, वो उसके साथ काफ़ी टाइम स्पेंड करेगा, इसके साथ खेलते हुए वो थोड़ा एंगेज रहेगा, या उसको शायद ये टॉय या इस कैटेगरी के टॉयज़ पसंद आते हैं, या शायद as a parent we want कि हमारा बच्चा उस टॉय से खेले। बट do you know कि जो भी टॉय हम बच्चे के लिए चूज़ करते हैं वो सारे ही टॉयज़ एक्चुअली बच्चे के फिजिकल और Mental development में काफ़ी हेल्प करते हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि ऐसे कौन से टाइप के टॉयज़ या एक्टिविटीज़ होती हैं जिसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि आप उस टॉय से बच्चे के ओवरऑल development में मैक्सिमम उसको सपोर्ट कर पाएँ। तो इनमें सबसे पहली कैटेगरी है blocks. तो blocks आजकल मार्केट में बहुत सारे टाइप्स के आते हैं, मेगा blocks आते हैं, लीगो blocks आते हैं, मैग्ना blocks आते हैं, डोमिनो blocks आते हैं। तो बच्चे की एज अप्रोप्रिएट, जैसे आप एक साल के ऊपर के बच्चे को आप मेगा ब्लॉक से एक साल से पहले भी अगर आप blocks इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो काफ़ी बड़े बड़े blocks बच्चों के लिए आते हैं। कंसिडरिंग कि बच्चों की ग्रिप कितनी अच्छी है, वो कितना बड़ा या कितना छोटा ऑब्जेक्ट होल्ड कर सकते हैं, उनकी एज क्या है। जैसे लीगो blocks काफ़ी छोटे होते हैं तो वो तीन साल के बच्चों से छोटे बच्चों के लिए सजेस्टेड नहीं होते हैं। तो इस तरीके से आप बच्चे की एज अप्रोप्रिएट blocks इंट्रोड्यूस बच्चे को कर सकते हैं। अब समझते हैं कि ब्लॉक से बच्चों को क्या-क्या फ़ायदा होता है। सबसे पहला फ़ायदा जो कि ऑलमोस्ट हर टॉय से होता है वो होता है बच्चों के मोटर स्किल्स इंप्रूव होते हैं। तो अगर बच्चा जब छोटा है वो बड़े blocks को होल्ड करना सीख रहा है, जब बच्चा और थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उसकी ग्रिप बेटर हो रही है ताकि वो छोटे छोटे blocks को पकड़ के उनसे कुछ भी बना सकता है। तो इस तरीके से जो blocks होते हैं वो बच्चों के Fine Motor Skills में काफ़ी बच्चों को हेल्प करते हैं। सेकंड, जब बच्चे उन ब्लॉक से कुछ भी स्ट्रक्चर बनाते हैं तो बच्चे अपनी क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन को इम्प्रूव करते हैं। और सिमिलरली जब आप बच्चों के साथ खेलते हैं उन blocks के थ्रू तो बच्चों की एक वोकैबुलरी और लैंग्वेज कम्युनिकेशन ये सब भी इम्प्रूव होती है। दे अंडरस्टैंड कि उन ब्लॉक से वो क्या-क्या बना सकते हैं। दे केम टू नो कि अच्छा इसको टावर बोलते हैं, इसको ब्रिज बोलते हैं, इसको कोई जिराफ बोलते हैं। मीन्स जो भी आप बच्चों के साथ बना रहे हैं they can strong, they can build that word in their vocabulary. इसके अलावा जब भी बच्चे कोई भी चीज़ बनाते हैं blocks के थ्रू या उनमें इसमें टाइम स्पेंड करते हैं तो उसके लिए एक पेशेंस चाहिए होता है। तो आपने नोटिस करा होगा, अगर आपने बच्चे को बहुत ध्यान से देखा होगा कि बच्चे बहुत जल्दी चीज़ों से बोर हो जाते हैं, उनमें वो पेशेंस नहीं होता है चीज़ों को वेट करने का, ठीक है, कि देखने का कि अच्छा अब इससे क्या बनेगा। वो छोटा सा कुछ भी काम करते हैं बहुत जल्दी उसमें बोर हो जाते हैं। तो blocks एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है बच्चों में पेशेंस को डेवलप करने की, क्योंकि जब बच्चे blocks में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट करते हैं, चीज़ें बनाते हैं, कोई भी स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो उनमें वो टाइम स्पेंड करना सीखते हैं, वो अपना कॉन्सेंट्रेशन बनाना सीखते हैं blocks के साथ।
थर्ड, जब बच्चे उस ब्लॉक से कुछ भी बनाते हैं और फिर उसको गिराते हैं तो दे अंडरस्टैंड कि कॉज एंड इफेक्ट क्या होता है, कि उन्होंने उसको पुश किया जिसकी वजह से वो गिरा और टूट गया, तो उसको कॉज एंड इफेक्ट बोलते हैं कि एक काम को करने से क्या हुआ। तो बच्चे वो भी सीखते हैं ब्लॉक से खेलते हुए। फोर्थ और सबसे इंपॉर्टेंट, ब्लॉक से खेलने से बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्विंग, लॉजिकल और मैथमेटिकल स्किल्स भी बहुत स्ट्रांग होती हैं। इसके अलावा ब्लॉक से खेलते हुए आप बच्चों को colours, different different shapes, different different ideas उनको सिखा सकते हैं। There are n number of opportunities जो आप बच्चों को सिखा सकते हैं अलॉन्ग विद दीज स्किल्स। तो blocks एक ऐसा टॉय है जिसमें आपको ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए और बच्चों के साथ blocks को खेलने में टाइम स्पेंड भी ज़रूर करना चाहिए। और blocks आप एक साल से लेके जब तक बच्चे को इंटरेस्ट आए, लेट्स से सेवन एट ईयर्स तक आप उन blocks को यूटिलाइज कर सकते हैं। blocks जनरली काफ़ी अच्छे प्लास्टिक के मटेरियल के बने होते हैं तो वो इतनी जल्दी ख़राब भी नहीं होते हैं। नाउ सेकेंड टॉय आता है विच इज़ puzzles. तो puzzles आप किसी भी टाइप की ले सकते हैं, कोई स्पेसिफिक थीम वाइज ले सकते हैं कि लेट्स से एनिमल है, वेजिटेबल है, फॉरेस्ट थीम है, एनीथिंग, या फिर नॉर्मल जिसमें भी आपको लगता है कि बच्चे को इस शेप का आइडिया है। लेट्स से बच्चे पेपा पिग बच्चे को पसंद है तो दे कैन इजीली आइडेंटिफाई कि ठीक है पेपा पिग कैसे बनाएंगे। तो जो भी बच्चे को पसंद है आप उस टाइप की puzzles ले सकते हैं। puzzles खेलने के भी बच्चे को काफ़ी सारे फायदे होते हैं। फर्स्ट तो यही होता है कि जब बच्चे उन puzzles के कंसिडरिंग कि उनकी एज कितनी है, वो कितने छोटे-छोटे पीस है, कितने बड़े-बड़े पीस को अच्छे से होल्ड करके लगा सकते हैं, तो उनको मोटर स्किल्स उनके इंप्रूव करती है puzzles. इसके अलावा सिमिलरली जब बच्चे यहाँ पे टाइम स्पेंड करते हैं पूरे पजल को बनाने में, तो अगेन उनका कंसंट्रेशन और पेशेंस इंप्रूव होता है पजल खेलने से। इसके अलावा जब बच्चे puzzles बनाते हैं तो उनमें एक आईक्यू, एक इंटेलिजेंस बिल्ड होता है, क्योंकि they are able to identify, they are able to think कि आपका कौन सा पीस कहाँ पे फिट होगा to make that picture complete. तो इस तरीके से बच्चों में एक एबिलिटी बिल्ड होती है, एक इंटेलिजेंस बिल्ड होता है चीज़ों को समझने का। इसके अलावा बच्चों की जो भी puzzles आती हैं उनके जो पीसेस होते हैं उनमें जब उनको हम कनेक्ट करते हैं तो they are able to identify कि कौन सा पीस ऐसा कहाँ पर लगेगा, कौन से पीस की शेप क्या है, कौन सी शेप किस शेप में इंसर्ट होगी। तो एक तरीके से वो शेप का आइडेंटिफिकेशन भी सीखते हैं। जब बच्चा एक बार पजल बना लेता है तो नेक्स्ट टाइम वो ट्राई करता है कि वो रिकॉल करने का ट्राई करता है कि उसने जो लास्ट टाइम शेप बनाई थी वो कैसे बनेगी। या अगर जैसे मैंने एग्जांपल दिया पेपा पिग का, तो अगर वो पेपा पिग बना रहा है तो द किड विल ट्राई कि वो रिकॉल करे कि पेपा पिग कैसे दिखता है। तो इस तरीके से उनकी मेमोरी भी इंप्रूव होती है puzzles के साथ खेलने से। और जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं आप puzzles का लेवल भी बढ़ा सकते हैं। उससे जितना पजल हार्ड होगा बच्चे उतने ज़्यादा सीखेंगे कि डिटेल्स पे उनको कैसे फोकस करना है, कैसे they are able to identify कि अगर बड़ा पजल है बड़े सिनेरियो में दे आर फोकसिंग कि ठीक है छोटे छोटे डिटेल्स पे वो कैसे अटेंशन दे सकते हैं। तो puzzles की भी कोई एज नहीं होती है, जब से बच्चा चीज़ों को आइडेंटिफाई करना, याद करना सीख जाता है लेते हैं, तो आप accordingly like two piece puzzle, then four piece, then eight piece, then accordingly बच्चे की एज के अकॉर्डिंगली आप puzzles की हार्डनेस को बढ़ा सकते हैं। But puzzles are also must have for a kid. Third आता है which is my favourite messy play.
तो messy play खेलने के भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि एक्चुअली messy play क्या होता है। तो कोई भी ऐसा गेम जिसमें बच्चे अपने आप को गंदा कर रहे हैं, अपने आसपास को गंदा कर रहे हैं, उसको हम messy play बोलते हैं, जैसा कि उसके नाम से पता लग रहा है। अब messy play के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप किसी टॉय के ऊपर ही जाएं, आप जो घर में अवेलेबल चीज़ें हैं उनसे भी खेल सकते हैं। आपका पानी से खेलना भी messy play होता है, आपका जो प्ले डो होती है उससे खेलना भी messy play होता है, मिट्टी में खेलना भी messy play होता है, जो आपकी काइनेटिक सैंड होती है उससे खेलना भी messy play होता है। बच्चे राइस से, पास्ता, सूजी, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ घर में अवेलेबल है, लेट्स से आप राजमे से बच्चे को खिला रहे हैं, तो वो ऐसी सारी चीज़ें जो मतलब प्रॉपरली जिनका कोई स्ट्रक्चर नहीं है, बच्चे उनके कोई शेप नहीं है, बच्चे उनके उनको फैला सकते हैं, उनको किसी चीज़ में डाल सकते हैं, किसी भी तरीके से खेल सकते हैं, तो वो सब messy play के अंडर में आता है। तो messy play क्यों इंपॉर्टेंट है? तो सबसे पहले कि जैसे मैंने बताया कि messy play में जिस भी चीज़ से बच्चा खेल रहा है उसकी कोई शेप नहीं है अपने आप में, तो एक अनस्ट्रक्चर्ड प्ले होता है, एक ओपन एंडेड प्ले होता है। जब भी हम किसी ऐसी चीज़ से खेलते हैं तो वो बच्चे को बहुत ज़्यादा क्रिएटिव और इमेजिनेटिव बनाता है। बच्चे उससे अलग-अलग खेलने के तरीके ढूंढते हैं, अगर आप उन्हें नहीं भी बताएंगे तो भी वो उससे खेलना सीख लेंगे। सेकेंड चीज़, जब बच्चे उन सब चीज़ों को टच करते हैं, लेट्स से जब बच्चा प्ले डो को टच कर रहा है तो उसका अलग फील है, जब बच्चा सैंड को टच कर रहा है तो उसका अलग फील है, पानी से खेल रहा है तो उसका अलग फील है, राजमे से खेल रहा है तो उसका अलग फील है। तो हर चीज़ का अलग फील होता है, अलग शेप होता है, अलग टेक्सचर होता है। तो बच्चा जब इन सब चीज़ों से को से इंटरेक्ट करता है तो वो चीज़ें लर्न करता है। बच्चे हमारे लिए चीज़ें बहुत छोटी होती हैं, बट बच्चे क्योंकि कुछ भी नहीं जानते हैं इन सब चीज़ों के बारे में, तो उनको ये चीज़ें लर्न करनी होती हैं। तो वो ये सब चीज़ों के लिए उनके मन में काफ़ी क्यूरियोसिटी होती है, वो अलग-अलग चीज़ों को अंडरस्टैंड करने का ट्राई करते हैं। और जितनी ज़्यादा चीज़ों से आप बच्चों को एक्सपोज करेंगे, बच्चे की वोकैबुलरी, बच्चे की लर्निंग उतनी ही बेटर होती है। इसके अलावा messy play का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जनरली बच्चों को वो बहुत ज़्यादा पसंद आता है और बच्चे कंपैरेटिवली उसमें काफ़ी टाइम स्पेंड कर लेते हैं अकेले खेलते हुए भी। लेट्स से आप बच्चे को वाटर कलर दे दो और पेंट ब्रश और एक उसको कुछ पेंटिंग करने के लिए दे दो, उसमें वो कंपैरेटिवली ज़्यादा टाइम स्पेंड कर लेगा रादर देन किसी टॉय के साथ खेलने में। तो इस तरीके से messy play जो है बच्चों को काफ़ी हेल्प करता है इंडिपेंडेंटली एंगेज रखने में। इसके अलावा अगेन बच्चे जो भी चीज़ों को, आइटम्स को यूज़ कर रहे हैं खेलने के लिए, उनको वो अपने फिंगर से, थंब से पकड़ते हैं, चाहे वो कोई छोटी सी दाल हो, चाहे वो सैंड हो, चाहे वो पेंट ब्रश को पकड़ रहे हो। तो इन सब चीज़ों से अगेन बच्चों की जो मोटर स्किल्स है वो इम्प्रूव होते हैं, बच्चों की ग्रिप इम्प्रूव होती है। तो अगेन बच्चों के Fine Motor Skills में भी messy play काफ़ी हेल्प करता है। एंड अगर आप कोई ऐसा प्ले कर रहे हैं जिसमें आपने बच्चे के लिए गोल डिफाइन किया है, लेट्स से आपने बच्चे को बोला है कि आप लोग पेंटिंग के थ्रू एप्पल बनाने वाले हैं, या जब आप सैंड से प्ले कर रहे हैं तो आप कोई पर्टिकुलर स्ट्रक्चर बनाने वाले हैं, तो जब बच्चा उस गोल को कंप्लीट करता है तो बच्चे में एक सेंस ऑफ टास्क कंप्लीशन भी आता है, एक सेंस ऑफ अचीवमेंट भी उनमें बिल्ड होता है, जिससे कि बच्चों में एक ऑटोमेटिकली एक कॉन्फिडेंस आता है कि चीज़ें जब वो कंप्लीट करते हैं तो दे नो कि हाउ टू बी कॉन्फिडेंट। तो इस तरीके से messy play भी बच्चों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। आता है fourth category which is pretend play. तो ये दो साल के ऊपर के बच्चों के लिए प्रिटेंड प्ले काफ़ी अच्छा रहता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होता है। दो साल के ऊपर का बच्चा इतना समझदार हो जाता है कि उसे चीज़ें जो उसके आसपास होती हैं वो उन चीज़ों को इमिटेट करना शुरू कर देता है, उन चीज़ों को समझना शुरू कर देता है। और बच्चे को भी लगता है कि हाँ वो इतना बड़ा हो गया है क्योंकि उसको बोलना भी आ गया है, उसको चीज़ें करनी भी आ गई हैं, वो देख भी रहा है कि घर में कौन कौन क्या क्या कर रहा है। तो इस तरीके से दो साल के ऊपर के बच्चों के लिए प्रिटेंड प्ले काफ़ी अच्छा है। प्रिटेंड प्ले का जैसे कि मीनिंग उसके नाम से पता लगता है कि आप कुछ बन रहे हैं और बच्चा कुछ बन रहा है, तो वो सब आप एक प्रिटेंड प्ले बोल सकते हैं उसको। नाउ बात करते हैं कि प्रिटेंड प्ले खेलने के क्या फ़ायदे होते हैं, क्योंकि जनरली हमको लगता है कि प्रिटेंड प्ले से क्या फ़ायदा होगा, उसको एक रोल प्ले ही तो है, बट एक्चुअल में बच्चे उस रोल प्ले से क्या सीखते हैं। जो भी बच्चे रोल प्ले कर रहे होते हैं, आप जो भी रोल प्ले कर रहे होते हैं बच्चे के साथ प्रिटेंड प्ले के टाइम पे, तो बच्चे उसको रियल वर्ल्ड से रिलेट करते हैं। प्रिटेंड प्ले के थ्रू आप बच्चे को बहुत सारी चीज़ें सिखा सकते हैं। लेट से आप कोई लेट्स से गुड हैबिट का कोई प्रिटेंड प्ले कर रहे हैं कि लेट से अच्छा आप मॉर्निंग में उठे हो, मॉर्निंग में उठ के हमें क्या करना चाहिए, फिर उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, हमें कैसे ड्रेसअप होना चाहिए, तो ये सब चीज़ें आप प्रिटेंड प्ले के थ्रू बच्चे को सिखा सकते हो। तो लर्निंग के लिए प्रिटेंड प्ले बहुत ही ईजी और एक बहुत ही अच्छा आइडिया होता है। इसके अलावा प्रिटेंड प्ले के थ्रू क्योंकि बच्चे एक रोल प्ले कर रहे हैं तो they are able to understand कि रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे शेयर की जाती है। अच्छा मैं ये बना हूँ, मैं डॉक्टर बना हूँ तो डॉक्टर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, किस तरीके से टर्न्स लेते हैं कि कभी मम्मा ये बनी है, डैडी ये बने हैं, बेबी ये बना है। They are building a sense of कि ठीक है टर्न्स हमें लेनी चाहिए कुछ भी हम जब प्ले करते हैं। तो एक बच्चे का सोशल और Emotional development होता है, जैसे कि आप बच्चे के साथ अगर किचन सेट के साथ प्ले कर रहे हैं तो उनको समझ में आता है कि ठीक है किचन में काम करना कैसा होता है, किचन में कैसे काम करते हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो किचन से रिलेटेड होती हैं जो किचन में कर सकते हैं आप। अगेन क्योंकि यहाँ पर आप बच्चे से नई नई चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, जो भी प्ले आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड वोकैबुलरी आप यूज़ कर रहे हैं, तो बच्चे की जो भी लैंग्वेज है, जो भी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो इंप्रूव हो रही हैं अगेन प्रिटेंड प्ले के थ्रू। तो जिस भी तरीके का आप प्ले कर रहे हैं उस तरीके के सिचुएशंस को बच्चा हैंडल करना सीख रहा है कि इस तरीके के सिचुएशंस में क्या किया जा सकता है या हम क्या करते हैं प्ले में। तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है। बच्चे को आप कुछ भी अगर सिखा रहे हैं तो आप उसके लिए एक सिचुएशन बिल्ड करके बच्चे के साथ खेल सकते हैं। इसके अलावा बच्चे प्लानिंग करना सीखते हैं कि अगर आपको कोई टास्क परफॉर्म करना है तो आप बच्चे को बता रहे हैं कि कैसे उसके लिए प्लान करना है। एंड अगेन जब आप प्लानिंग सीख रहे हैं तो ऑटोमेटिकली बच्चे में एक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल भी डेवलप हो रही है। तो all and all pretend play दो साल के ऊपर के बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा आइडिया है। वो आप toys के साथ खेल सकते हैं, विदाउट toys खेल सकते हैं, बट आपको प्रिटेंड प्ले ज़रूर बच्चे के प्ले टाइम में इंक्लूड करना चाहिए। नाउ हम बात करते हैं फिफ्थ और लास्ट टॉय की, विच इज़ म्यूजिकल toys. तो म्यूजिकल toys जनरली हम उसकी इंपॉर्टेंस को इतना समझते नहीं है, बट म्यूजिकल toys भी अल्टीमेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चे के एक ओवरऑल development में। सबसे पहली चीज़, म्यूजिकल toys में बच्चे अपने फाइन और ग्रॉस मोटर स्किल्स, मतलब अपना जिस भी तरीके का वो टॉय यूज़ कर रहे हैं, अपने लाइक कंप्लीट हैंड और अपनी फिंगर्स दोनों चीज़ें यूज़ करते हैं, तो बच्चे के Fine Motor Skills और ग्रॉस मोटर स्किल्स दोनों ही इंप्रूव होते हैं।
सेकेंड, क्योंकि अलग-अलग toys से अलग-अलग टाइप की साउंड निकलती है। बच्चा पियानो यूज़ करेगा तो अलग साउंड आएगी, जाइलोफोन यूज़ करेगा अलग साउंड आएगी, कोई टैम्बोरिन यूज़ करेगा तो अलग साउंड आएगी। तो इस तरीके से अलग-अलग साउंड की बच्चे के में एक सेंस डेवलप होती है, उसको आइडिया लगता है कि किस तरीके की साउंड किस तरीके के इंस्ट्रूमेंट से निकल रही है। आइडेंटिफिकेशन बेसिकली वो सीखते हैं साउंड का। अगेन जब वो आइडेंटिफिकेशन सीख रहे हैं तो वो अपनी मेमोरी में उसको लेकर जा रहे हैं, तो बच्चों की मेमोरी इंप्रूव हो रही है, उनकी एक लर्निंग हो रही है। इसके अलावा जब आप म्यूजिकल toys बच्चों को देते हैं तो अलग-अलग toys से बच्चे अलग-अलग तरीके से प्ले करना स्टार्ट करते हैं, तो बच्चों की क्रिएटिविटी, इमेजिनेशन अगेन निकल के बाहर आती है। एंड म्यूजिकल टॉय से खेलते हुए बच्चे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डेवलप करते हैं वो होता है लिसनिंग स्किल्स, क्योंकि यहाँ पे बच्चे उस साउंड को सुनना सीख रहे हैं, उस साउंड के साथ अंडरस्टैंडिंग अपने बिल्ड कर रहे हैं, तो बच्चों की लिसनिंग स्किल इससे बहुत इंप्रूव होती है। तो ऑल एंड ऑल ये जितने भी पांच टाइप के toys मैंने आपको बताई, एक्टिविटीज़ बताई, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं बच्चे की ओवरऑल development में। तो I would suggest कि ये सारे toys, इस तरीके के प्ले आपको ज़रूर इंक्लूड करने चाहिए अपने बच्चों में, कंसिडरिंग कि उनकी एज ग्रुप में किस टाइप के toys इसमें से फिट बैठते हैं। एंड अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ भी फ़ायदा हुआ है, आपको कुछ भी इन्फॉर्मेशन अच्छी मिली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। इसको ज़रूर शेयर कीजिए ऐसे सारे पेरेंट्स के साथ जिनके लिए हेल्पफुल हो सकती है। And thank you for watching me and mommy.